Assalamu alaikum, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी hijab cap with Niqab. बहुत ही आसान और बहुत जल्दी आप जो है इसे बना सकते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में ऑल पर क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो देखिए, मैंने इस cap को बनाया है बहुत ही कम कपड़े में। आप जो है इस cap को बनाने के लिए कोई भी मटेरियल यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। और साथ में मैंने यहाँ पे गुम Silai के साथ में इस cap को Ready किया है। तो ये जो cap है वो पहनने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। अगर आपको अलग से नोज़ पीस नहीं लगानी है तो आप जो है डायरेक्ट इसके अंदर नोज़ पीस अटैच करके यूज़ कर सकते हैं। तो जिन्हें अलग से नहीं पहनना है उनके लिए ये hijab cap बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की hijab cap के लिए मैंने यहाँ पे बटर क्रैप का फैब्रिक लिया है। आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं, स्ट्रेचेबल फैब्रिक ले सकते हैं या जॉर्जेट का ले सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे आधे मीटर से भी थोड़ा सा कम फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक को आपको बस इस तरीके से डबल फोल्ड कर देना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे फैब्रिक को कुछ इस तरीके से रखा है। आप जो है इस फैब्रिक को नोज़ पीस के साथ बना रहे हैं तो आपको आधा मीटर जो है इसमें लग जाएगा आराम से। तो इस तरह पहले आपको डबल करना है और फिर इसकी लेंथ आपको ले लेनी है। तो यहाँ पे जो है हम इसकी लेंथ 21 इंच तक रखेंगे। तो डबल फोल्ड करने के बाद में मैंने यहाँ पे 21 इंच। तो इस hijab cap में हमारे टाई करने के लिए अलग से स्ट्रिप लगाने की ज़रूरत नहीं है, स्ट्रिप हमारी साथ ही में रहेगी। अब हम इसकी चौड़ाई रखेंगे। तो चौड़ाई के लिए हम यहाँ पे 7 इंच पे मार्क करेंगे। ये देखिए, मैंने 7 इंच पे मार्क कर दिया है। और यहाँ से यहाँ तक हम इसकी लंबाई लेंगे। तो लंबाई हम 8 इंच रखेंगे क्योंकि ये cap हम बड़ी साइज़ में बना रहे हैं जो कि हर लेडी और गर्ल को आराम से फिट हो जाएगी। तो आप जो है स्ट्रेचेबल फैब्रिक नहीं भी यूज़ कर रहे तो भी ये जो cap होती है इस साइज़ में अगर आप बनाते हैं तो आप बहुत ही आराम से इसे पहन सकते हैं। तो यहाँ पे इतना बॉक्स बनाने के बाद में आपको जो है यहाँ साइड में 2 इंच पे मार्क करना होगा। तो ये हम स्ट्रिप की चौड़ाई के हिसाब से मार्क कर रहे हैं। तो 2 इंच काफ़ी हो जाता है। यहाँ पे मैंने 2 इंच पे मार्क किया है। उसके बाद में हमें यहाँ से जो है जहाँ पे हमने मार्किंग की है इस तरह क्रॉस रखना है मेजर टेप को और एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेनी है। देखिए, बिल्कुल इस तरीके से हमें यहाँ पे क्रॉस में एक लाइन खींचनी है। अब हमारी यहाँ पे cap की जो है मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए, बहुत ही आसान तरीका hijab cap को कट करने का। इसके बाद में हम cap का गोल वाला हिस्सा कट करेंगे। उसके लिए हम यहाँ से इस फैब्रिक को लेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे cap का जो हिस्सा है गोल वाला वो हम डबल में कट करेंगे। तो उसके लिए मैंने फैब्रिक को पहले डबल किया है। उसके बाद में हम दोबारा से इसे फोल्ड करेंगे, यानी आपको टोटल जो है वो फोर फोल्ड में फैब्रिक को इस तरह रख देना है। उसके बाद में इसकी लंबाई हमें लेनी है। तो हम लंबाई 8 इंच तक ही रखेंगे क्योंकि हमने cap में भी 8 इंच तक रखा है। उसके बाद में अब हम इसकी चौड़ाई लेंगे। तो चौड़ाई हम यहाँ से 3.5 इंच पे मार्क करेंगे।
ये देखिए मैंने साढ़े तीन इंच पे मार्क किया है। अब हम दोबारा से इसे इस तरीके से लंबाई में मार्क कर देंगे। इतना करने के बाद में हम यहाँ से हल्की सी गोलाई देंगे। ये देखिए इस तरह हमें गोलाई देनी है और फिर इसकी कटिंग कर लेनी है। तो हमने देखिए यहाँ पे इसकी कटिंग कर ली है, सेंटर में हम मार्क कर देंगे। तो यहाँ पर भी हम हल्का सा कट लगा देंगे दोनों सेंटर में। तो इस तरीके से हमारा जो ये हिस्सा है देखिए डबल में कट हुआ है। तो इसे किस तरह लगाना है stitching के वक्त मैं आपको बताऊंगी। उसके बाद में हम नोज़ पीस की कटिंग करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे नोज़ पीस की कटिंग पहले से करके रखी हुई है। तो इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे फोर्टीन इंच रखी है, आप देख सकते हैं। और इसकी जो लंबाई रहेगी वो हम देखते हैं कितनी है। तो मैंने इसकी लंबाई जो है वो ट्वेल्व इंच तक रखी है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लंबाई चौड़ाई कितनी रखी है। तो जैसी नोज़ पीस आपको पसंद है, छोटी या फिर बड़ी या फिर और ज़्यादा लंबी, उस हिसाब से आप कटिंग कर सकते हैं। तो हमारी hijab cap और साथ में नोज़ पीस की कटिंग हो चुकी है। अब हम hijab cap को जो है सबसे पहले स्टिच करेंगे। तो उसके लिए आपको इस तरह cap को खोल देना है और ये जो हमने सर्कल कट किया था, सर्कल का राउंड वाला हिस्सा बिल्कुल सेंटर से मिलाते हुए रखना है और इसे पिन लगा देंगे। तो एक हिस्से पे हम देखिए इस तरह ऊपर रखेंगे और दूसरे हिस्से को सेम बराबर इसके नीचे हमें रखना है। यानी जो हमने cap की कटिंग की है उसको बिल्कुल बीच में रखना है और ये राउंड वाला हिस्सा दोनों ऊपर नीचे एक एक रहेगा। इस तरीके से बिल्कुल बराबर में आपको रख देना है। इसलिए हमने यहाँ पे सेंटर में जो है वो कट लगाया था। तो इसे मिलाते हुए आपस में पिन लगा दें। अब इसे जॉइंट कैसे करना है, Silai करने का जो है इसका तरीका है, जिसकी वजह से जो आपकी ये hijab cap है वो गुम Silai के साथ में Silai होगी। तो ये देखिए आपको इस तरीके से पहले इस राउंड शेप को रख देना है। उसके बाद में आपको देखिए यहाँ पे Silai लगानी होगी, यहाँ से यहाँ तक, और नीचे वाला जो हिस्सा रहेगा आप देख सकते हैं एक इंच तक छूटा है, तो वहाँ पे आपको Silai नहीं लगानी, वहाँ पे हम इलास्टिक लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए आपको पकड़ना है, बीच वाले फैब्रिक को पकड़ना है, फिर दोबारा से जो नीचे राउंड वाला हिस्सा है वहाँ से पकड़ना है, यानी तीनों को आपको मिलाते हुए एक Silai लगाते जाना है। इस तरह से आप आपस में इसे मिलाते जाएंगे और यहाँ पे आप Silai लगाते जाएंगे। ये देखिए तीनों को एक साथ आपको बस इस तरह घुमाते जाना है और Silai लगाना है और लास्ट में नीचे आपको एक ही छोड़ देना है। तो आठ इंच तक हमने मार्क किया है, मार्किंग तक ही आपको Silai लगानी है। ये देखिए यहाँ तक ही Silai लगानी है, यहाँ से यहाँ तक सबसे पहले Silai लगाएंगे हम। उसके बाद में हम दूसरे हिस्से पर भी सेम उसी तरीके से Silai लगाएंगे। ये देखिए दूसरे हिस्से पर भी आपको ऐसे ही पकड़ना है, गोलाई वाले हिस्से को, फिर बीच वाले हिस्से को, उसके बाद में जो हमने पीछे रखा था राउंड वाला हिस्सा, तीनों को एक साथ में इस तरह पकड़ते हुए हमें जो है इस राउंड वाले हिस्से पे Silai लगा देनी है।
तो यहाँ पे जो है आपको Silai बहुत ही ध्यान से लगानी है, बहुत ज़्यादा किनारे पर से भी नहीं और बहुत ज़्यादा आपको फैब्रिक भी नहीं लेना है। तो ये देखिए मैं आपको बताती हूँ कैसे आपको Silai करनी है। तो इस तरीके से देखिए आपको गोल घुमाते जाना है और साथ में बीच वाले फैब्रिक को और नीचे वाले फैब्रिक को एक साथ में रखते जाना है। ऐसे देखिए बहुत ही आराम से इसके ऊपर Silai हो जाती है। तो यहाँ पे एक इंच मैंने छोड़ दिया, इसे मैंने पक्का कर दिया है। सेम उसी तरीके से दूसरी तरफ भी Silai लगा देंगे। तो इस hijab cap में अगर आपको कोई बात नहीं समझ में आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको इंशाल्लाह ज़रूर रिप्लाई दूंगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे जो है वो Silai लगा दी है। तो ये Silai लगाने के बाद में ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है। ये देखिए हमारी जो cap है वो अंदर चली गई है और ये राउंड वाला हिस्सा दोनों तरफ का। तो इस तरीके से आपको जो है इसे अटैच करना है। उसके बाद में हम कट लगा देंगे क्योंकि हमें जो है इसे अब टर्न करना है। तो ये हिस्सा जो हमारा Silai का है वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा। तो अब हम इसे जो है वो पलट देंगे। तो ये देखिए हमें यहाँ से इसे टर्न करना है। तो देखिए मैंने इसे सीधा कर दिया है और सीधा करने के बाद में हमारी cap कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है। ये देखिए सामने वाला हिस्सा, और आप देख सकते हैं Silai बिल्कुल इसके अंदर दिखाई नहीं दे रही है। गुम Silai के साथ में हमने इस हिस्से को यहाँ पे अटैच किया है। और ये नीचे जो हमने फैब्रिक को छोड़ दिया था यहाँ पे हमें इलास्टिक को लगाना है। तो इलास्टिक भी अलग-अलग तरीके से लगाते हैं, तो जो आपको आसान तरीका लगे आप जो है उस तरीके से लगा सकते हैं। तो इलास्टिक हम बाद में लगाएंगे। सबसे पहले हमें जो है इस cap में सामने वाले हिस्से पे Silai लगानी होगी। ये देखिए हमें जो है cap का हमारा जो सामने वाला हिस्सा रहेगा यहाँ पे हम Silai लगाएंगे। उसके लिए हम फैब्रिक को इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे और इस तरह घुमाते हुए हम इसके ऊपर Silai लगा देंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और भी अलग-अलग तरीके से hijab cap बनाने का तरीका मैंने इसमें सिखाया है, आपको मेरे चैनल पे हर तरह की hijab cap बनाने का तरीका मिल जाएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे Silai लगा दी है। इसके बाद में हमें जो है यहाँ पे इलास्टिक लगानी है। ये देखिए यहाँ पे इसे बंद करना है। आप चाहें तो डायरेक्ट भी अंदर की तरफ फोल्ड करके बंद करके उसके बाद भी इलास्टिक लगा सकते हैं, लेकिन मैं बहुत आसान तरीका बताऊंगी। इसे देखिए इस तरह मैंने डबल किया है और एक पतली सी Silai हम इसके ऊपर साइड से बिल्कुल लगा देंगे इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर Silai लगा दी है। अब उसके बाद दोबारा से इसे हमें फ़ोल्ड करना है और इसके अंदर इलास्टिक को लगाना है। तो यहाँ पे मैंने देखिए पतली वाली इलास्टिक ली है और ये तीन इंच के करीब है, तीन या साढ़े तीन इंच तक नॉर्मली जो है वो इलास्टिक यहाँ पे लगती है। तो ये देखिए आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं। इलास्टिक को यहाँ पे रखें, कपड़े को इसके ऊपर फोल्ड करें और एक Silai लगा के पहले अटैच कर दें। उसके बाद इलास्टिक को अंदर की तरफ रखते हुए खींचते जाएं और इस तरह से इसके ऊपर Silai लगा दें। इलास्टिक पे Silai नहीं लगानी आपको, फैब्रिक के ऊपर ही Silai लगानी है। लास्ट में दोबारा से इसे हम लॉक कर देंगे। तो इस तरीके से इलास्टिक बहुत जल्दी लग जाती है।
तो जो भी मेथड आपको इजी पड़ता है आप उस तरीके से इलास्टिक को लगा सकते हैं। बाद में इसे खींच के बराबर कर दें। तो ये देखिए हमने इसके ऊपर इस तरीके से इलास्टिक को लगा दिया है। इलास्टिक लगाने से आपकी जो cap है वो अच्छे से बैठ जाती है। उसके बाद साइड में ये हिस्सा जो है क्रॉस में इसे हम Silai करेंगे। तो उसके लिए दोबारा से हम इस तरह फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करते हुए हम दोनों तरफ Silai लगाएंगे। तो यहाँ पर भी हमें देखिए इसी तरीके से फोल्ड करके Silai लगानी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने साइड की Silai इसके ऊपर लगा दी है और यहाँ पर भी सेम उसी तरीके से हम Silai लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे दोनों तरफ Silai लगा के इसे कंप्लीट कर दिया है। तो hijab cap हमारी जो है वो Ready हो चुकी है। अगर आपको डायरेक्ट इस तरह वेयर करना है तो आप कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये कंफर्टेबल बनी है और ज़रा भी टाइट नहीं है और बड़ों के हिसाब से तो बिल्कुल परफेक्ट है। इसके बाद में हम नोज़ पीस लेंगे। तो नोज़ पीस को सबसे पहले हमें Ready करना है। तो उसके लिए यहाँ पे जो मैंने नोज़ पीस कट की थी, अब इसकी चारों तरफ हमें Silai लगानी है। तो इस तरह हम बारीक सा फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद में हमें Silai लगानी है। तो चारों तरफ हम इसी तरीके से Silai लगा देंगे। तो मैंने यहाँ पे Silai लगा के इसे Ready कर दिया है। अब इसे अटैच कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप इसे अटैच कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको अपनी hijab cap को लेना है। यहाँ पे हमें जो है बिल्कुल आ, सामने की तरफ ही लगाना रहेगा। ये देखिए इस तरीके से लगने के बाद में ये दिखाई देगी। तो hijab cap को आपको इस तरह फोल्ड करना है और इसका सेंटर पॉइंट मार्क कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद में आपको यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे मार्किंग करनी है, जो कि नोज़ पीस के हिसाब से जब हम यहाँ पे बेल्ट वाली नोज़ पीस बनाते हैं तो हम जो है यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे मार्क करते हैं, जो कि हमारे आँखों की पूरी लंबाई जो है वो सात इंच तक रहती है। या आपको अगर और ज़्यादा लूज़ करना है तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो उतना ही हम यहाँ पर भी साढ़े तीन इंच पे मार्क करेंगे। इस तरह दोनों तरफ हमने निशान लगा दिया है। ये देखिए इस तरीके से अगर आप पूरी लंबाई लेंगे बीच की तो सेवन इंच तक है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से मार्किंग कर देंगे। cap को हम बिल्कुल सीधा रखेंगे, जो मार्किंग हमने की है बिल्कुल उसके बराबर रखते जाएंगे और नोज़ पीस को हम नीचे रखेंगे, hijab cap को ऊपर रखना है। देखिए इस तरीके से। और इस तरह पहले हम पिन लगा देंगे, उसके बाद में हम Silai लगा के नोज़ पीस को अटैच करेंगे यहाँ दोनों तरफ से। तो इस तरह की नोज़ पीस आपको जो है वो रेडीमेड भी मिल जाएगी, लेकिन वो महंगी रहती है। तो घर के बचे हुए कपड़े में अगर आप बना लें तो वो आपके लिए अच्छा है। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरफ बस आपको इस तरीके से Silai करके इसे एडजस्ट कर लेना है। और ये देखिए हमारी नोज़ पीस बिल्कुल इसमें अटैच हो चुकी है और hijab cap के साथ नकाब हमने यहाँ पे अटैच कर दिया है। तो मैं आपको इसे दोबारा से अच्छे से दिखा देती हूँ। ये देखिए इस गैप को यहाँ पे अगर आपको ऐसा लगता है कि ये कम है तो आप अपने हिसाब से थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं।
और इसकी लंबाई चौड़ाई भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो हमारी cap बनने के बाद में बहुत प्यारी लग रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और किसी किसी को क्या है कि ये नोज़ पीस जो है वो राउंड शेप में पसंद आती है, किसी को डबल में पसंद आती है, तो सब आपके ऊपर डिपेंड है, जैसा आपको अच्छा लगे आप उस हिसाब से फैब्रिक को लीजिए। अगर आप डबल में नोज़ पीस बना रहे हैं तो फैब्रिक आपको पौना मीटर तक लग जाएगा। तो जैसा पैटर्न आप बनाते हैं वैसा फैब्रिक आपको लगता है इसमें। तो ये देखिए इस तरीके से ये दिखाई दे रही है। और ये हिस्सा जो हमने बनाया था क्रॉस में, इसे जो है वो टाई करने के लिए यूज़ करते हैं। तो इसमें हमने जो है अलग से स्ट्रिप नहीं लगाई है। ये देखिए इस तरीके से बनने के बाद में ये दिखाई दे रही है। तो मैं आपको जो है वो डमी को पहना के बताऊंगी तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि किस तरह ये दिखाई देती है पहनने के बाद में। तो देखिए आपको बस सिंपली जो है इसे इस तरह पहन लेना। जैसे देखिए मैंने ये hijab cap पहनाई है, इसका लिंक मैं आपको दे दूँगी, आप जो है इसकी वीडियो देख सकते हैं। तो आपको बस देखिए इस तरह cap को पहनना है, जैसे नॉर्मली आप cap को बांधते हैं, लेकिन इसके अंदर जो है आपकी नोज़ पीस पहले से ही लगी हुई है। और ये हिस्सा देखिए जो ओपन वाला है, अगर आप ज़्यादा रखते हैं तो आप नीचे की तरफ भी खींच सकते हैं और बाद में जो है इसे एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से पिन लगा के। लेकिन अगर आप अपनी आंखों के हिसाब से बिल्कुल बना रहे हैं, जैसे कि मैंने सेवन इंच रखा है बीच का गैप, तो ये आप ज़्यादा नीचे तक नहीं खींच पाएंगे क्योंकि ये बिल्कुल परफेक्ट बैठती है हमारी आंखों पे, बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो जाती है, आपको अलग से पिन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यहाँ पर आपका जूड़ा वगैरह अच्छे से सेट हो जाता है। और टाई करने के बाद में आप देख सकते हैं hijab cap कितनी अच्छी और परफेक्ट बन के Ready हुई है और अच्छी खासी बड़ी है और लूज़ भी है। तो आप लोग जो है एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरी वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे मुझे ज़रूर फॉलो करें, वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि मेरी आगे आने वाली वीडियो कौन सी है। और अगर आप जो है मुझसे कुछ अलग टाइप का hijab cap या Abaya वगैरह सीखना चाहते हैं तो आप मुझे उसकी फ़ोटो मेरे इंस्टाग्राम पे भेज सकते हैं, तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर ट्राई करूँगी उस पर वीडियो बनाने की। वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। कुछ भी अगर आप मुझे पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआओं में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।